डियर स्टूडेंट्स, तो हमने सीखा कैसे percentage सिंपल इंटरेस्ट से डायरेक्ट रिलेटेड है। अब हमें जो सीखना है वो सीखना है कैसे प्रतिशत, कैसे percentage प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? प्रॉफिट एंड लॉस से। फिर हम जानेंगे कैसे प्रतिशत कंपाउंड इंटरेस्ट से रिलेटेड है, कैसे प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज से रिलेटेड है। हमें बस यही कनेक्शन सीखना है कि कैसे प्रतिशत नाम का जो चैप्टर है वो एक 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 चैप्टर से दूसरे चैप्टर में, दूसरे चैप्टर से तीसरे चैप्टर में आता जाता रहता है। बस हमें यही ट्रेंड जो है percentage का, यही सीखना है। अब हमें पहले से पहले प्रॉफिट एंड लॉस देखना होगा। देखिए सबसे पहले profit and loss, profit and loss जो हमने कल क्वेश्चन किया था या प्रीवियस लेक्चर में जो क्वेश्चन किया था वो क्वेश्चन ये था कि यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, कितना sixteen is to two by three percent is add to itself, उसी संख्या में ऐड कर दिया जाए तो वह संख्या थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। कितनी हो जाती है? थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। तो बताइए, तो बताइए कि मूल संख्या क्या होती है, तो बताइए कि मूल संख्या क्या होती है। फिर हमने वही क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट में साधारण ब्याज में देखा। अब हमें वैसा ही टाइप का क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस में देखना है। क्वेश्चन वही था, क्या था? यदि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए, तो वह संख्या थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। मैं पहले उस क्वेश्चन का आपके सामने एक बार सॉल्यूशन लिख देता हूं। सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत is added to itself, then the number become three four three zero. मैं आपको एक ही एग्जांपल से इसलिए समझा रहा हूं ताकि आपको रिलेट करने में, चीजों को समझने में आसानी हो। देखो जरा, sixteen is to two by three percent, इसको मैं क्या लिखता हूं बच्चे? इसको लिखता हूं मैं वन बाय सिक्स। क्या लिखता हूं? One by six. अब जो सिक्स है वो हमारा इधर क्या होगा? वो हमारा होगा बेस। वो हमारा क्या हो जाएगा? बेस हो जाएगा। अब ये बेस हमें क्या बोलता है? छह का, सिक्स का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना है? एक है। क्या कर दिया जाए? ऐड कर दिया जाए। समझ ले इस बात को बच्चे। ये जो छह मानता हूं मैं, किसे मानता हूं? बेस को जो छह मैं मानता हूं, जो इस छह को जो बेस मानता हूं, वो हमारा बेस क्या होता है? ओरिजिनल नंबर होता है। वो छह जो है वो हमारा क्या होता है? बेस होता है, यानी कि जहां से मामला शुरू हुआ वो होता है। इसलिए मैंने छह को क्या बोला? बेस बोला। क्लियर है? छह को बेस मान लिया, सही है जी। <clears throat> अब जरा ध्यान से सुने, छह को बेस मानते ही मैं वो संख्या मानूंगा छह।
उस छह संख्या में उसी संख्या का कितना सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, कितना सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए। क्या कर दिया जाए, जमा कर दिया जाए। जमा कर दो, सही है, जमा कर दिया। जमा करने के बाद मेरे अनुसार वो संख्या कितनी हो जाती है, सात हो जाती है। मेरे अनुसार, इन माय ओपिनियन, मेरे अनुसार वो संख्या जो है वो कितनी हो जाती है, सात हो जाती है। अगर मेरे अनुसार वो संख्या सात हो जाती है तो एग्जामिनर क्या बोलता है कि मेरी संख्या, मेरी संख्या कितनी हो जाती है ऐड करने के बाद थ्री फोर थ्री जीरो, कितनी हो जाती है थ्री फोर थ्री जीरो। मेरे अनुसार कितनी हुई सेवन। क्वेश्चन वाला क्या बोला, मेरी कितनी हो गई थ्री फोर थ्री जीरो, यानी यहां से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री फोर थ्री जीरो बाय में seven, then this this is equal to four ninety, कितना हो गया चार सौ नब्बे हो गया। क्लियर है जी। मेरे अनुसार मेरे एक की वैल्यू कितनी आ गई चार सौ नब्बे। समझ लें, मेरे अनुसार मेरी संख्या मैंने छह मानी, मेरे अनुसार मेरी छह संख्या में उसका सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत जोड़ा तो कितना जोड़ा, एक जोड़ा। मेरे अनुसार मेरी संख्या जो हो गई वो कितनी हो गई, सेवन हो गई। एग्जामिनर बोलता है कि मेरी संख्या कितनी हो गई है, थ्री फोर थ्री जीरो हो गई है, तो मेरा सेवन जो है वो एग्जामिनर के थ्री फोर थ्री जीरो के बराबर है, तो मेरा एक किसके बराबर होगा, फोर नाइंटी के बराबर होगा। यदि मेरा एक फोर नाइंटी के बराबर है तो मुझे निकालना है बेस, और बेस हमारा क्या होता है, नंबर, ओरिजिनल नंबर, जो कि इस क्वेश्चन में पूछा है तुमसे। तो यहाँ पे एक की वैल्यू चार सौ नब्बे है तो छह की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार सौ नब्बे गुणा छह। क्लियर है जी, जो कि आपकी कितनी होती है टू नाइन फोर जीरो, कितनी होती है टू नाइन फोर जीरो। यही आपका क्या आता है ओरिजिनल नंबर, यही आपका क्या आता है बच्चे, ओरिजिनल नंबर। सही हूं जी, ये बात क्लियर हो गई यहां तक। अब आगे चलते हैं। अब इस स्टेटमेंट को मैं प्रॉफिट एंड लॉस में, लाभ और हानि में, किसमें, लाभ और हानि में आपको शो करके दिखाता हूं कि यही क्वेश्चन अगर लाभ और हानि में पूछा जाए, प्रॉफिट एंड लॉस में पूछा जाए तो कैसे पूछा जाएगा। क्लियर है, देखो जरा, <clears throat> मैं बोलता हूं यदि श्याम को सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ होता है, क्या होता है, लाभ होता है, लाभ मींस प्रॉफिट होता है, क्या होता है, प्रॉफिट होता है। यदि श्याम को सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ होता है एक वस्तु को बेचकर, एक वस्तु को बेचकर, यदि वस्तु का, यदि वस्तु का विक्रय मूल्य, यदि वस्तु का सेलिंग प्राइस, यदि वस्तु का क्या सेलिंग प्राइस, यदि वस्तु का सेलिंग प्राइस कितना हो जाए, कितना हो, थ्री फोर थ्री जीरो हो, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। क्रय मूल्य मींस क्या ज्ञात करना है आपको, कॉस्ट प्राइस ज्ञात करें। क्या ज्ञात करें, कॉस्ट प्राइस ज्ञात करें। कॉस्ट प्राइस मींस क्या होता है, क्रय मूल्य। क्लियर है, वो हमें निकालना है। तो अब मैं क्या सोचूंगा, मैंने आपको कल कल क्या सिखाया था, जो बीमारी होती है जहां से मामला शुरू होता है, जो जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन में क्वेश्चन को शुरुआत करने के लिए जिसकी जरूरत होती है वही हमारा क्या होता है बच्चे, बेस होता है। समझे कि नहीं, वही हमारा क्या होता है, बेस होता है। अब तक हमने प्रीवियस के दो लेक्चर में या तीन लेक्चर में हम देख चुके हैं कि कैसे बेस काम करता है। अब इतने ज्यादा हिले हुए हो तो फिर तो कोई इलाज नहीं है, अब, अब तक नहीं समझ पाए तो समझो बच्चे इस बात को, बार बार वीडियो को देखो, बार बार इसको समझो कि ये चीजें क्या हैं। Profit sixteen is to two by three percent, selling price three four three zero rupees, then find the cost price. Clear है। अब इसके लिए फॉर्मूला लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये वही क्वेश्चन है जो तुमने प्रतिशत में किया है। अब मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले क्या लिखूंगा, sixteen is to two by three percent, इसका अर्थ क्या होता है वन बाय सिक्स। अब ये बताने की मेरे को जरूरत नहीं है कि सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत एक बटे छह कैसे हुआ। हम जो प्रीवियस लेक्चर किए हमने वहां पे हम देख चुके हैं कि कैसे sixteen is to two by three प्रतिशत जो है एक बटे छह के बराबर होता है। अब बड़े ध्यान से सुने, प्रॉफिट एंड लॉस, लाभ या हानि, ये कमाने के लिए हमारे पास प्री रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए? क्या हमें हमें हमेशा लाभ ही मिलना चाहिए या हमें हमेशा हानि ही मिलनी चाहिए या हमें हमेशा विक्रय मूल्य ही होना चाहिए? क्या होना चाहिए किसी वस्तु को या किसी वस्तु को बेचने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या होना चाहिए? सोचे एक बार दिमाग लगा के। मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा जरूरी जो होना चाहिए वो होना चाहिए क्रय मूल्य। जब तक तुम उस वस्तु को खरीदोगे नहीं तब तक तुम उसको लाभ और हानि नहीं कमा सकते। ये सुनो, जब तक तुम्हारे पास वो वस्तु होगी ही नहीं तब तक तुम उस वस्तु पे लाभ और हानि कमाने का सवाल ही नहीं उठता। तो इसके लिए जरूरी क्या है कि इस बेस को क्या माना जाए, क्रय मूल्य माना जाए। क्या माना जाए, क्रय मूल्य। तो मैं इस छह को क्या मान लूंगा, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मीन्स क्या होता है बच्चे, कॉस्ट प्राइस। क्या होता है, कॉस्ट प्राइस। क्लैरिटी बन गई, सही हूं जी। ये छह क्या होता है हमारा, कॉस्ट प्राइस। अब मैं क्या सोचता हूं, मेरी वस्तु वो कितने रुपए की थी, छह रुपए की थी, सही है। मेरी छह छह रुपए की वस्तु पर sixteen is to two by three percent of profit, then how much profit, it is one. मेरे को छह रुपए की वस्तु पर सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत लाभ होता है, तो भैया कितना लाभ होता है, एक रुपए का लाभ होता है। कितना लाभ होता है, एक रुपए का लाभ होता है। यानी कि वो चीज मेरे लिए मेरे मेरे को कितने की पड़ी थी, छह रुपए की थी, सही है। अब मैंने वो कितने में बेच दी, एक रुपए का लाभ कमा के बेच दी। तो भैया वो चीज कितने में गई, छह की चीज कितने में गई, एक रुपए का लाभ कमा के कितने में गई? सात में गई। सही बात है, मेरे अनुसार वो चीज कितने में गई? सात में। मैं कितने की लेके आया था? छह की लेके आया था। कितने में बेच दी? सात में बेच दी। मेरे अनुसार वो वस्तु गई है सात में। एग्जामिनर क्या बोल रहा है? मैंने कितने में बेची है? थ्री फोर थ्री जीरो। कितने बेची है? थ्री फोर थ्री जीरो। यहां से जो एक की वैल्यू निकल के आएगी वो कितनी आएगी? थ्री फोर थ्री जीरो बाय में सेवन कट जाएगा, उत्तर कितना आ जाएगा बच्चे? चार सौ नब्बे। कितना आ जाएगा? चार सौ नब्बे। समझ गए होगे कि मे, मेरे अनुसार मेरा जो विक्रय मूल्य है वो कितना? सात। एग्जामिनर क्या बोला? मेरा विक्रय मूल्य कितना? थ्री फोर थ्री जीरो। तो मैंने वहां से क्या किया? एक की वैल्यू निकाल ली। मेरे एक की वैल्यू कितनी निकल के आई? थ्री फोर थ्री जीरो बाय में seven, that is equal to four ninety. मेरे एक की वैल्यू कितनी हो गई? चार सौ नब्बे। मेरे को किसकी वैल्यू निकालनी है? छह की। छह की वैल्यू क्यों निकालनी है? छह हमारा क्या है? क्रय मूल्य। छह हमारा क्या है? बेस। एक की वैल्यू चार सौ नब्बे, तो छह की वैल्यू कितनी होगी? चार सौ नब्बे multiply six, that is equal to two nine four zero. यानी कि ये आपका क्या हो गया? ये आपका हो गया क्रय मूल्य उस वस्तु का। <clears throat> तो मेरे हिसाब से आप इस पूरे फंडे को समझ पाए होंगे कि कैसे प्रतिशत के क्वेश्चन लाभ और हानि में घुमा फिरा के देता है। स्टूडेंट्स, तो अब तक हमने देखा कैसे percentage लाभ और हानि से पूरा पूरा रिलेटेड है। अब हमें देखना है कैसे प्रतिशत जो चैप्टर है वो रिलेटेड है चक्रवृद्धि ब्याज से। अब हमारा नंबर किसका आ गया है? चक्रवृद्धि ब्याज का, वही देखना है हमें। तो सेकंड क्या है? कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट, सही है जी। यानी कंपाउंड इंटरेस्ट को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? चक्रवृद्धि ब्याज। तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि कैसे एक क्वेश्चन प्रतिशत से रिलेटेड है और वो बार बार कंपाउंड इंटरेस्ट में पूछा जाता है। तो क्वेश्चन लिखें, यदि कोई अमाउंट, यदि कोई अमाउंट दो साल में, यदि कोई अमाउंट दो साल में बीस परसेंट, ट्वेंटी परसेंट व sixteen is to two by three percent rate of interest से, ध्यान से सुने, यदि कोई राशि बीस परसेंट व सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत के दो बटे तीन प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में, दो वर्ष में, दो वर्ष का मतलब two years, in the two years become three four three zero, कितनी हो जाती है? थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। ध्यान से सुने, मैं क्या बोलना चाहता हूं, मैंने बोला if an amount with rate of interest twenty percent and sixteen is to two by three percent with two years become three four three zero. How much? How much? Three four three zero.
Then find the principal, then find the principal. Hindi वाले सुने, यदि कोई राशि 20% व सोलह सही दो बटे तीन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में तीन हजार चार सौ तीस रुपए हो जाती है, कितनी हो जाती है? तीन हजार चार सौ तीस रुपए हो जाती है, तो बताइए मूलधन क्या होगा, तो बताइए प्रिंसिपल क्या होगा। ये क्वेश्चन आपने कई बार देखा होगा, सही है जी। अब यही क्वेश्चन हम पढ़ते हैं एक बार प्रतिशत में। प्रतिशत में पूछा जाए तो ये क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? वो बोलेगा यदि किसी संख्या को, यदि किसी संख्या को पहले 20% क्या कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? बढ़ा दिया जाता है। यदि किसी संख्या को पहले 20% बढ़ा दिया जाता है, फिर उस संख्या को कितना बढ़ा दिया जाता है? Sixteen is to two by three percent. कितना बढ़ा दिया जाता है? सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है। पहले किस संख्या को कितना बढ़ा जाता है? 20%। फिर कितना बढ़ाया जाता है? Sixteen is to two by three percent. यदि बढ़ने के बाद, यदि ये दोनों चीज सक्सेसिव लग रही है, एक बार 20% बढ़ रही है, जो बढ़ के आ रही है उस पर कितना लग रहा है? Sixteen is to two by three percent लग रहा है। ये बढ़ने के बाद वह संख्या थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है। कितनी हो जाती है? Three four three zero. English वाले सुने, if a number become three four three zero after two successful increment, two successively increment, that is first is 20% and second is sixteen is to two by three percent. ठीक है जी, अब देखते हैं इसको कैसे सोल्व करते हैं। <clears throat> सबसे पहले क्लैरिटी रखें अपने कंसेप्ट में। 20% को देखते ही आपके दिमाग में एक बटे पांच क्लिक करना चाहिए, ना कि बीस बटे सौ। अगर अब भी बीस बटे सौ कर रहा है तो बच्चे कहीं ना कहीं आपके कंसेप्ट ढीले हैं, आप उस पेस में नहीं चल रहे जिस पेस में आपको चलना चाहिए। ये सुनो, 20% का नाम लेते ही दिमाग में क्या क्लिक करना चाहिए? वन बाय फाइव। तो हम क्या लिखेंगे, 20% का मतलब कितना हुआ भाई? एक बटे पांच। क्लियर है? Sixteen is to two by three percent का मतलब कितना हुआ? एक बटा छह। अब ये बात हम जानते हैं कि जो नीचे वाला होता है, यानी कि न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर, अंश बटे हर, जो भी है, जो हर होगा या जो डिनोमिनेटर होगा वो हमारा क्या होगा? बेस होगा। <coughs> वो हमारा क्या होगा? बेस होगा। तो हम इसको क्या लिखेंगे? इन दोनों को बेस। क्लियर है जी? और हमें यहां पे क्या निकालना है? वो नंबर निकालना है जिस पे ये दो इंक्रीमेंट लगाए गए और लगाने के बाद वो नंग, वो नंबर जो है वो थ्री फोर थ्री जीरो हो गया। तो हमें क्या निकालना है? नंबर।
या हम उसे बोल सकते हैं ओरिजिनल नंबर, यानी कि वास्तविक संख्या जिसके ऊपर यह सारी घटना हो घटी। यस और नो? हमें वो नंबर निकालना है। तो मैंने क्या मान लिया, बेस मान लिया। सही है जी। मैंने एक बार क्यों नंबर कितना माना, पांच माना। क्लियर है जी। वो पांच ही क्यों माना, क्योंकि पांच हमारा क्या होता है, बेस होता है। तो वो क्या बोल रहा है, पहले मैंने कितना इंक्रीज किया, बीस प्रतिशत, तो पांच पे बीस प्रतिशत बढ़ा, कितना बढ़ा, एक बढ़ा, कितना बढ़ा, एक, यानी पांच की वैल्यू कितनी हो गई भैया, छह हो गई। पांच की वैल्यू कितनी हो गई, छह हो गई। क्लियर है। अब वो संख्या कितनी है, अब वो संख्या कितनी बढ़ानी है, sixteen is to two by three percent. तो वो संख्या कितनी है, छह। छह संख्या को मैंने सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत बढ़ा दिया, तो कितना बढ़ा दिया, एक बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया, एक बढ़ा दिया। उस संख्या को अगर मैंने एक बढ़ा दिया, यानी वो संख्या पहले कितनी थी, छह, अब वो कितनी हो गई है, सात हो गई है। कितनी हो गई भैया, सात हो गई है। हमेशा ध्यान में रखें, ये मेथड अप्लाई करने करें इसमें। <clears throat> पांच की वैल्यू कितनी हो गई, छह, छह की वैल्यू कितनी हो गई, सात हो गई। क्लियर जी, बढ़ गई संख्या। अब इसे करते हैं इसका हिसाब किताब। <clears throat> देखो जरा, पांच पहले, सबसे पहली बात, अगर ये दोनों साइड साइड में कर सकते हैं, मतलब आमने सामने अगर कुछ कट रहा है तो काट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये छह से छह कट गया, ये पांच, ये सात, यहां पे पांच लिखो, यहां पे क्या लिखोगे, सात लिखोगे, यहां पे पांच और यहां पे सात। तो भैया ये पांच क्या होता है, ये पांच होता है तुम्हारा ओरिजिनल नंबर। पांच तुम्हारा क्या होता है, ओरिजिनल नंबर। ये तुम्हारा हमेशा ही बेस की गुणा करके आता है, या तुम इसको क्या बोल सकते हो, ये ओवरऑल बेस होता है। क्या होता है, ओवरऑल बेस, जो कि यानी कि पूरा पूरा जो बेस होगा, अंत जो बेस होगा, जो सबसे लास्ट में बेस बनेगा वो ये बनेगा। इसे तुम बोल सकते हो बेस। बेस की गुणा करके आता है तो क्या होगा, बेस ही होगा। ये सुनो, अब ये क्या है, सात, ये रिजल्ट है। सात क्या है बच्चे, रिजल्ट है। आपने क्या किया, छह से छह काट दिया, पांच एकम पांच, छह सात एकम सात, यहां पे लिख दिया सात, यानी कि ये हो गया आपका पांच और ये हो गया सात। अब ये क्या होगा, गिवन नंबर। ये क्या होता है बच्चे, गिवन नंबर। अब एक बात बताओ, तुम्हारे अनुसार जो संख्या थी वो कितनी थी, पांच थी। वो संख्या दो बार बढ़ने के बाद, एक बार कितना ट्वेंटी परसेंट, एक बार कितना sixteen is to two by three percent, बढ़ने के बाद कितनी हो गई, सात हो गई। इस बात को समझ लें, एक बार फिर क्लियर कर देता हूं कि कम जब भी percentage में दिया गया हो और हम तुमसे पूछा गया हो ओरिजिनल नंबर क्या है, साथ में उसने दे रखा हो दो इंक्रीमेंट, एक इंक्रीमेंट कितना है बीस प्रतिशत, दूसरा कितना है sixteen is to two by three percent, then find the number.
यदि ऐड करने के बाद जो नंबर आता है वो भी दे रखा हो। अब हम क्या करेंगे, 20% इधर लिख दिया, sixteen is to two by three percent इधर लिख दिया। 20% का अर्थ एक बटे पांच, sixteen is to two by three percent का अर्थ एक बटे छह। पांच की वैल्यू बीस परसेंट बढ़ गई, कितनी बढ़ गई, एक बढ़ गई, यानी पांच की वैल्यू कितनी हो गई जी, छह हो गई। फिर sixteen is to two by three percent का अर्थ क्या होता है, एक बटे छह होता है। छह की वैल्यू सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत बढ़ गई, कितनी बढ़ गई, एक बढ़ गई, यानी छह की वैल्यू एक बढ़ गई तो कितनी हो गई, सात हो गई। अब वो बोल रहा है सक्सेसिव है, सक्सेसिव को हम ऐसे ही डील करते हैं। अब तुम पूछोगे सर ऐसे ही क्यों डील करते हैं, आप लो आप लॉजिक से बात पढ़ाते हो तो बताओ फिर ये पांच की वैल्यू छह आपने इस स्टाइल में क्यों लिखी है, तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं। आपने ये वाला पैटर्न कई बार देखा होगा, कई बच्चे इस क्वेश्चन को सोल्व करते हुए क्या करते हैं, ए मानते हैं, मानते हैं कि नहीं मानते हैं? वो पहले इस संख्या को क्या मान लेते हैं, ओरिजिनल नंबर को ए मान लेते हैं। फिर वो क्या बोलते हैं कि वो संख्या पांच का बीस परसेंट बढ़ चुकी है, तो कितनी बढ़ चुकी है, एक बढ़ चुकी है, यानी वो संख्या कितनी हो गई है, छह हो गई है। यानी पहले कितनी थी, पांच थी, अब वो कितनी हो गई, छह हो गई। क्लियर है जी। इसके बाद फिर क्या बोलता है, <clears throat> सक्सेसिव है, sixteen is to two by three percent जो बढ़ेगा, अब ये पूरी स्टेटमेंट बढ़ेगी। क्लियर है, जो रिजल्ट आया है वो बढ़ेगा, वो कितना बढ़ा है, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, वो कितना बढ़ा है, एक बटे छह, छह की वैल्यू कितनी हो गई है, सात, छह की वैल्यू कितनी हो गई है, सात, तो छह की वैल्यू कितनी हो गई जी, सात। यस और नो, यहाँ पे छह से छह कटेगा ना, यस और नो, यहाँ पे छह से छह कटता है ना, इसलिए मैंने यहां से छह पे छह काटा है। क्लियर है। अब ये कितना बच गया, सेवन, यहां पे कितना बच गया, पांच, यानी कि ओवरऑल सेवन बाय फाइव, यानी वो कितना बढ़ा, दो बढ़ा, बढ़ा कि नहीं बढ़ा, यहीं से क्लियर है, कितना बढ़ गया, दो बढ़ गया। समझे आप कि ऐसा ये मैंने क्या, कौन सा मेथड यूज किया है, वही है जो आपने छोटी क्लासेस में सीखा है, लेकिन मैंने उसको छोटा कर दिया है, छोटा कर दिया है। ये क्या, इसको मैंने क्या मान लिया, ओरिजिनल नंबर, इसको मैंने क्या मान लिया, गिवन नंबर। अब मेरे अनुसार मेरा फाइनल नंबर कितना है, सात है, मेरा फाइनल नंबर कितना है, सात है, मेरे अनुसार सात है। एग्जामिनर क्या बोला कितना है, थ्री फोर थ्री जीरो, यानी कि मेरे सात की वैल्यू अगले के थ्री फोर थ्री जीरो के बराबर है, अगले कितने के बराबर है, थ्री फोर थ्री जीरो के बराबर है। तो भैया मेरे एक की वैल्यू कितनी होगी, बटे में सात, that is equal to four ninety, कितना हो जाएगा, चार सौ नब्बे। इसको वैसे ही समझें कि मेरे अनुसार मेरी संख्या बढ़ के सात हो गई है, मेरे अनुसार मेरी संख्या बढ़ के सात हो गई है, मेरे अनुसार मेरी संख्या बढ़ के सात हो गई है, और क्वेश्चन के अनुसार कितनी हो गई है, थ्री फोर थ्री जीरो, क्वेश्चन के अनुसार कितनी हो गई है, थ्री फोर थ्री जीरो। अगर मेरे अनुसार सात है, उसके अनुसार तीन हजार चार सौ तीस है, तो मेरे एक की वैल्यू कितनी होगी, चार सौ नब्बे होगी। अब मेरे को क्या निकालना है, ओरिजिनल नंबर। ओरिजिनल नंबर मतलब बेस, या ओरिजिनल नंबर है यहां पे कितना, पांच, तो पांच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार सौ नब्बे गुना पांच, यस और नो। और ये कितना होता है, पांच, पांच पांच पच्चीस, दो सौ पैंतालीस, सही है। पांच नहीं पैंतालीस, पांच चार, पांच के बीस और चार चौबीस, टू फोर फाइव जीरो। ये क्या हो गया आपका, ये आ गई आपकी वो संख्या जो इसने पूछी थी, यानी कि ये संख्या कौन सी संख्या है, ओरिजिनल नंबर। ये कौन सी संख्या है, ओरिजिनल नंबर। हमने इस प्रक्रिया से ये वाला क्वेश्चन सोल्व कर लिया। क्लियर है जी। ये percentage में सीखा आपने ये कि ये क्वेश्चन कैसे आया है। अब हम इसे सीखते हैं कैसे ये क्वेश्चन प्रतिशत में पूछा, सॉरी, अब हम सीखते हैं कैसे ये क्वेश्चन कंपाउंड इंटरेस्ट में पूछा जाएगा। देखिए जरा ध्यान से, प्रोसीजर सेम ही है। यहां पे कितना बढ़ा पहले साल 20%, दूसरे साल sixteen is to two by three percent, फिर कितने वर्ष, दो वर्ष, कितने रुपए हुए फाइनल थ्री फोर थ्री जीरो, कितना तीन हजार चार सौ तीस रुपए। अब हम डील कर लेते हैं। 20% का अर्थ हम जान चुके हैं कितना होता है, एक बटे पांच होता है। Sixteen is to two by three percent का अर्थ कितना होता है, एक बटे छह होता है। जो नीचे लिखा हुआ होता है वो क्या होता है, हमारा बेस होता है। अब तक हम ये बातें जान चुके हैं, सही है जी। अब हमें ये भी पता है, हमने प्रीवियस लेक्चर में सीखा है कि जो भी बेस में लिखा हुआ होता है वो हमारा क्या होता है, बीमारी। यस और नो, वह जहां से शुरू हुई है, जहां से बात शुरू होती है। और इंटरेस्ट के केस में मैंने बताया था जो बेस होगा वो हमेशा ही हमारा क्या होगा, मूलधन होगा। क्या होगा हमारा, हमेशा ही मूलधन होगा। तो फिर 20% किसके बराबर होगा, इधर 20% लिखोगे वन बाय फाइव। क्लियर है। फिर कितना लिखा है, sixteen is to two by three percent, वो किसके बराबर होगा, एक बटे छह। क्लियर है यहां तक। 20% percent is equal to one by five, sixteen is to two by three percent is equal to one by six. ये पांच और छह आपके क्या होंगे, बेस होंगे। क्या होंगे आपके, बेस होंगे। अब हम कैसे डील करेंगे इनके साथ, ये हो गए जी बेस। अब वो मैं मान लेता हूं कि पहले वर्ष जब मैंने राशि दी होगी तब मेरी राशि पांच रही होगी, तो पांच की राशि बीस प्रतिशत बढ़ जाती है तो कितनी हो जाती है, एक बढ़ जाती है, तो वो तो राशि कितनी हो जाती है, छह हो जाती है। कितनी हो जाती है, छह हो जाती है। सही है जी। अब चलते हैं अगले साल में। अगले साल कितनी बढ़ी, sixteen is to two by three percent. अब मुझे यह मानना होगा कि ये जो बेस लिखा हुआ है ये क्या होता है, मूलधन होता है अगले साल के लिए। अगले साल के लिए ये क्या होगा, मूलधन होगा। यानी कि ये छह यहां पे क्या होगा, मूलधन होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो मैं मान लेता हूं कि दूसरे साल के लिए जो मूलधन रहा होगा वो छह रुपए रहा होगा। अब छह रुपए पे सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत ब्याज, यानी कितना रुपए ब्याज, एक रुपए ब्याज। कितना रुपए ब्याज, एक रुपए ब्याज। तो छह राशि, छह के छह वाली राशि कितनी हो गई, सात रुपए हो गई। कितनी हो गई, सात रुपए हो गई। अब हम वैसे ही लिखते हैं कि पांच की वैल्यू कितनी हो गई, छह।
फिर छह की वैल्यू कितनी हो गई? सात। यस और नो? अब हम करते हैं इसका हिसाब किताब। छह से छह कैंसिल आउट, यहां पे कितना बचा? पांच, और यहां पे कितना बचा? सात। क्लियर है? जो ये पांच होता है, जो ये पांच लिखा हुआ है, ये आपका क्या होता है बच्चे? मूलधन। इसे आप क्या बोलते हो? बेस। और यहां पे बेस क्या होता है? मूलधन। तो ये भी क्या होगा आपका? मूलधन, क्योंकि ये बेस की ही गुणा है। यस और नो? और ये क्या होता है आपका? सेवन। वहां पे क्या होता था? गिवन नंबर। और यहां पे क्या होगा आपका? मिश्रधन। क्या होगा आपका? मिश्रधन। सही है। मिश्रधन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अमाउंट। क्या बोलते हैं इसको? अमाउंट। और इसको क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल। क्या बोलते हैं इसको? प्रिंसिपल। सही है जी। ये आप गया आपका प्रिंसिपल, ये हो गया आपका क्या? मिश्रधन। और इनका जो अंतर है, पांच और सात में जो अंतर है, कितने का अंतर है? दो का। पांच में और सात में अंतर कितने का है? दो का। ये जो दो होगा वो आपका क्या हो जाएगा? सीआई। सीआई का मतलब क्या होता है? कंपाउंड इंटरेस्ट। क्या होता है? कंपाउंड इंटरेस्ट। यानी ये क्या हो जाएगा आपका? चक्रवृद्धि ब्याज। क्या हो जाएगा बच्चे? चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है? अब एक बात बताओ, मेरे अनुसार वो राशि मैं कितनी लेके चला? पांच। मेरी राशि बढ़ के एक एक पहले साल 20 परसेंट, दूसरे साल sixteen is to two by three percent, बढ़ के कितनी हो गई? सात हो गई। यानी कितनी बढ़ी? दो रुपए बढ़ी। दो रुपए बढ़ी तो वो क्या हो गया हमारा? चक्रवृद्धि ब्याज। अब मेरे अनुसार मेरी राशि कितनी हो चली है? सात। एग्जामिनर क्या बोला, कितनी हो गई है? Three four three zero. मेरे अनुसार जो चीज सात है वो क्वेश्चन के अनुसार कितनी है? तीन थ्री फोर थ्री जीरो। तो मेरे एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? बटे में सात, ये कट गया, इधर से कितना आएगा? फोर नाइनटी। कितना आएगा बच्चे? फोर नाइनटी। मेरे एक की वैल्यू कितनी हो गई? चार सौ नब्बे हो गई। और मेरे को वैल्यू निकालनी किसकी है? मेरे को वैल्यू निकालनी है किसकी? पांच की। पांच की क्यों निकालनी है? पांच हमारा होता है बेस। बेस हमारा क्या होता है इस चैप्टर में? बेस होता है हमारा मूलधन। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? मूलधन की। किसकी वैल्यू निकालनी है? प्रिंसिपल की। एक की वैल्यू चार सौ नब्बे है तो पांच की वैल्यू भैया कितनी हो जाएगी? Four ninety into five that is equal to two four five zero. ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। और यही है आपका मूलधन, यही है आपका क्या बच्चे? मूलधन। और ऐसे ही हम क्वेश्चनों को डील करते हैं जब क्वेश्चन सॉरी कंपाउंड इंटरेस्ट में आता है। क्लियर है? तो हमने देखा कैसे एक प्रतिशत का क्वेश्चन रिलेटेड होता है किसमें? कंपाउंड इंटरेस्ट में। अब आगे जो है हम देखेंगे, वो देखेंगे कि कैसे प्रतिशत का यही क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस में रिलेटेड होता है। तो स्टूडेंट्स, अब तक हमने देखा कैसे प्रतिशत का कोई भी क्वेश्चन रिलेटेड होता है कंपाउंड इंटरेस्ट से। अब हमें सीखना है कैसे वही क्वेश्चन रिलेटेड होता है हमारे कंसेप्ट प्रॉफिट एंड लॉस से, वही देखना है हमें। देखो जरा क्वेश्चन क्या था जो अभी अभी हमने, हमने देखा था कि sixteen is to two by three percent second year की क्या होती है, दर होती है, और बीस परसेंट क्या होती है, पहले साल का रेट होता है, दूसरे साल का रेट कितना होता है, sixteen is to two by three percent. फिर क्या होता है, राशि जो है थ्री फोर थ्री जीरो हो जाती है, कितने साल में, दो वर्ष में। कितने वर्ष में, दो वर्ष में। सही है जी। हमने देखा सीआई में, किसमें देखा था हमने क्वेश्चन, सीआई में। और जब हमने यही क्वेश्चन percentage में देखा था तब हमने क्या देखा था, किसी भी चीज को बीस परसेंट क्या कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है चीज को, मतलब इन मीन्स नंबर को, किसी भी नंबर को बीस परसेंट बढ़ा दिया, फिर उस नंबर को sixteen is to two by three percent बढ़ा दिया, और बढ़ाने के बाद वह नंबर थ्री फोर थ्री जीरो हो गया। तो बताइए ओरिजिनल नंबर क्या था, बताइए ओरिजिनल नंबर क्या था। यहां पे आपसे क्या पूछा था, प्रिंसिपल पूछा था। यहां से क्या पूछा था, प्रिंसिपल। सही हो जी। अब अगला क्वेश्चन सुने। अगला क्वेश्चन जो हमें करना है वो करना है प्रॉफिट एंड लॉस में, जो कि क्वेश्चन की स्टेटमेंट ये होगी कि <coughs> तीन फ्रेंड होते हैं, एक का नाम होता है राम और एक का नाम था श्याम और एक का नाम है वीरू, धर्मेंद्र। ठीक है जी। अब देखो जरा, पहला है राम, श्याम और वीरू। अब देखो जरा, राम श्याम को कोई चीज देता है बीस प्रतिशत के लाभ पर, किस पे, बीस प्रतिशत के प्रॉफिट पर। क्लियर है। फिर क्या करता है, श्याम वीरू को देता है वही चीज कितने प्रतिशत लाभ पर, sixteen is to two by three percent के प्रॉफिट पर। सही है जी। यदि वीरू के लिए, यदि वीरू के लिए उस वस्तु का, यदि वीरू के लिए उस वस्तु का कॉस्ट प्राइस जो है, यानी कि क्रय मूल्य जो है, यानी कि क्रय मूल्य जो है वो कितना हो, थ्री फोर थ्री जीरो रुपए हो। कितना हो, थ्री फोर थ्री जीरो रुपए हो। तो बताइए राम ने वह वस्तु, तो बताइए राम ने वह वस्तु कितने रुपए में खरीदी थी। तो राम के लिए उस वस्तु का तुम्हें क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है। क्या निकालना है प्यारे बच्चे, कॉस्ट प्राइस, यानी कि क्रय मूल्य निकालना है। अब हम देखते हैं ऐसे क्वेश्चनों को हम जब टैकल करेंगे तो कैसे करेंगे। देखो जरा, <clears throat> सेम कंसेप्ट है सब कुछ। हम जानते हैं कि बीस परसेंट को हम क्या लिखते हैं, एक बटे पांच, एक बटा पांच। और फिर क्या था, sixteen is to two by three percent, sixteen is to two by three percent, जो कि बराबर था किसके, एक बटा छह के। किसके, एक बटा छह के। हमें यही जानना है कि कैसे हम उत्तर तक पहुंच पाते हैं।
पांच क्या होगा? बेस। छह क्या होगा? बेस। बीमारी प्रॉफिट एंड लॉस में कहां से शुरू होती है, मामला कहां से शुरू होता है? जब तुम्हारे पास कोई चीज होती है, कोई चीज होने का इन द सेंस आपके पास उस वस्तु का क्या होता है? क्रय मूल्य होता है। क्या होता है? क्रय मूल्य होता है। तो ये पांच और छह आपके क्या होंगे? क्रय मूल्य होंगे। क्या हो जाएंगे आपके? सीपी। सीपी क्या होता है? कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य। अब देखो, राम के लिए उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना रहा था? पांच। पांच पे उसने बीस प्रतिशत का लाभ कमाया, तो कितने का लाभ कमाया? एक रुपए का। यानी वो चीज कितने में गई? छह रुपए में। सही है। फिर श्याम के लिए उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना रहा? छह रहा। अलग भी हो सकता है, इस केस में छह आ रहा है क्योंकि हमने एग्जाम्पल ऐसा लिया है, अलग भी आ सकता है। हम मानेंगे कि श्याम के लिए उस वस्तु का जो क्रय मूल्य है वह छह रहा होगा और उसने सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत लाभ कमा लिया होगा। उसके बाद उस वस्तु का विक्रय मूल्य जो रहा होगा वो कितना रहा होगा? सात रुपए रहा होगा। तो छह की वस्तु पे sixteen is to two by three percent लाभ कमाया जाता है। लाभ कमाने के बाद वो वस्तु कितने की जाती है? सात रुपए की। सही है जी। अब इसको यहां पे आपको लिख के दिखा देता हूं। जो पांच की वैल्यू थी वो कितने में गई? छह में। फिर क्या बोला? छह की जो वस्तु थी वो कितने में गई? सात में। क्लियर है? छह से छह क्या हो गया? Cancel out. यहां पे क्या बचा? एक। यहां पे क्या बचा? एक। पांच की वैल्यू कितनी होगी भैया? सेवन। पांच की वैल्यू कितनी हो गई? सात। तो ये जो पीछे वाला जो पांच है आपका, वो हमेशा ही आपका क्या होगा? कॉस्ट प्राइस होगा। क्या हो गया बच्चे? कॉस्ट प्राइस होगा। सही है। Until and unless it is mention, हमेशा अदरवाइज मेंशन, मतलब हमेशा ही कॉस्ट प्राइस रहेगा जब तक कोई खास बात उसने कह नहीं रखी हो, हमेशा ही कॉस्ट प्राइस रहेगा। क्लियर है? बाय डिफॉल्ट हम ये मानेंगे कि ये चीज क्या होती है? कॉस्ट प्राइस होती है। ये जो सेवन होता है वो आपका क्या होता है? सेलिंग प्राइस होता है, लास्ट सेलिंग प्राइस। क्या होता है बच्चे? लास्ट सेलिंग प्राइस। क्या बोलते हैं इसको? लास्ट सेलिंग प्राइस, यानी कि अंत विक्रय मूल्य। अंत विक्रय मूल्य, अंत विक्रय मूल्य कितना था? राम ने श्याम को दिया, श्याम ने वीरू को दिया। सही है। वीरू का जो क्रय मूल्य होगा, ध्यान से सुने, वीरू का जो क्रय मूल्य होगा वही श्याम का क्या होगा? विक्रय मूल्य। यस और नो? जो वीरू का कॉस्ट प्राइस होगा वही श्याम का क्या होगा? सेलिंग प्राइस होगा। समझे कि नहीं समझे बच्चे? अब आगे सुने, जो राम के लिए जो विक्रय मूल्य होगा, जो राम के लिए सेलिंग प्राइस होगा, वही श्याम के लिए क्या होगा? कॉस्ट प्राइस होगा। वही क्या होगा? क्रय मूल्य होगा। समझे कि नहीं समझे? तो ये डिपेंड करता है आप किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हो। यस और नो? मैंने क्या बोला, ये क्या होता है? Cost price. अगर बाय डिफॉल्ट आप मेरे से पूछना चाहते हो कि बाय डिफॉल्ट ये, बाय डिफॉल्ट ये क्या होंगे सर, तो मैं आपको सीधा बताता हूं ये क्या होगा? कॉस्ट प्राइस। ये क्या होगा? Selling price. That's all. Clear. आगे कुछ भी मेंशन है तो हमें वो समझना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा, तब हम जान पाएंगे वो सेलिंग प्राइस है या कॉस्ट प्राइस है। क्लियर है?
तो हमने जाना कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ था वीरू का कॉस्ट प्राइस, यानी कि वीरू का जो कॉस्ट प्राइस होगा, इधर जो इसका कॉस्ट प्राइस होगा वही श्याम का क्या होगा, सेलिंग प्राइस होगा, वही श्याम का क्या होगा, सेलिंग प्राइस होगा। यस और नो? <clears throat> तो मेरे अनुसार वीरू ने जो चीज बेची होगी वो कितने में बेची होगी, सात में बेची होगी। यस और नो? और राम ने जब वो चीज खरीदी होगी तो कितने खरीदी होगी, पांच की खरीदी होगी। इसको थोड़ी कंफ्यूजन को और हटा देता हूं, ये कॉस्ट प्राइस नहीं, इसको बोलो इनिशियल कॉस्ट प्राइस। क्या बोलोगे बच्चे इसको, इनिशियल कॉस्ट प्राइस, यानी कि शुरुआती क्रय मूल्य। इसे बोलते हैं शुरुआती क्रय मूल्य, इसे बोलते हैं अंत विक्रय मूल्य। अंत विक्रय मूल्य, शुरुआती क्रय मूल्य, शुरुआती क्रय मूल्य, अंत विक्रय मूल्य। क्लियर है? ये मेरे अनुसार अंत जो विक्रय मूल्य है वो कितना है, सात है। अंत जो है वो कितना है, सात है। मेरे अनुसार सात है, एग्जामिनर के अनुसार कितना है, थ्री फोर थ्री जीरो। कितना है, थ्री फोर थ्री जीरो। यहां से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, three four three zero by seven, ये कट गया, उत्तर कितना आएगा <clears throat> फोर नाइनटी। कितना आएगा, फोर नाइनटी। एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार सौ नब्बे। तुम्हें किसकी वैल्यू निकालनी है, पांच की। पांच की क्यों निकालनी है, क्योंकि पांच इनिशियल कॉस्ट प्राइस है। क्वेश्चन में पूछा भी क्या था, राम का क्रय मूल्य। क्या पूछा था, राम का क्रय मूल्य। तो हमारे अनुसार इनिशियल कॉस्ट प्राइस कितना है, पांच। तो पांच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, four ninety multiply by five that is equal to two nine four zero. कितनी हो जाएगी, टू नाइन फोर जीरो। यही होता है जी आपका पूरा पूरा एक कंसेप्ट। क्लियर है, two nine four zero. Okay okay sorry sorry, इसमें थोड़ी मिस्टेक है बच्चे, इसको सही कर सही कर लेना। ये टू नाइन फोर जीरो नहीं है, पांच पांच पच्चीस दो सौ पचास, दो सौ पचास माइनस पांच टू फोर फाइव जीरो होती है। कितना होता है ये, टू फोर फाइव जीरो। क्लियर है जी? ये तो हमने सीख लिया कि कैसे प्रतिशत चैप्टर जो है वो सीआई से रिलेटेड है, कैसे प्रतिशत जो है प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड है, कैसे प्रतिशत जो है एसआई से रिलेटेड है। तो हमने इसकी जो तीन चार ब्रांचेस जो निकली हुई थी वे सब की सब अब हमने कवर कर ली है और हमने समझ लिया है कि पूरा अर्थमेटिक percentage से ही रिलेटेड है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में।